हेलो स्टुडेंट्स आज हम लोग सी बेसी क्लास 11 का जो पहले चैप्टर है सब बेसी कॉंसेट्स ऑफ केमिस्ट्री जी हां उसके अंदर आज हम फिर से एक और इंट्रस्टिंग टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं लेकिन उससे पहले आप सभी स्टुडेंट्स अभी तक बहु अगर आपको इससी प्रिवेश्ट्स वीडियो लेक्ट्स याद वोगा तो मैंने अपनाया था कि हर एक सॉलिशन की एक बेसिक यूनिट हम डिफाइन करते हैं जिसको हम बलाते हैं आपका कॉंसेंट्रेशन क्या बलाते हैं सुलिट्स हम उसको कॉंसेंट्रेशन जी तो सुलिशन घृत्पe हैं यहाँ में आप लोगों से बात करने जा रहा हूं किस बारे में वो सभी यूनिट्स के अंदर कितना solute डाला कितने solvent में उसी को हम बुलाते हैं तो उसी को हम लोग express करेंगे उसी को हम बताएंगे लेकिन अलग-अलग form में अगर आपको याद हो तो मैंने आपको प्रिबिएस वीडियो लेक्चर में एक्स्प्रेंड किया था कि तरीके होते हैं उन्हें हम दो प आपको अगर एक्जांप्ल साथ ग्रूप A के अंदर तो ग्रूप A के अंदर हमने पढ़ाता मुलारिटी नॉर्मालिटी strength of a solution और मैंने लास्ट पढ़ायता आपको फॉर्मालिटी जो कि अब तो असे लेबर से घर हटी चुका है तो इसको पढ़ने की जरूत वैसी नहीं है ठीक है और ग्रूप B में मैंने आपको पढ़ायता सुडेंट्स क्या क्या ग्रूप B मैंने आपको पढ़ायता सुडें तो किसको मास फ्रेक्शन राइट अगें मास फ्रेक्शन से जादो कुछ खास आता नहीं है तो ना के ब्राबर ही मानके चलो इवन आपकी अपकी आप लोग आप लोग क्या पर सुडेंट्स यह हम अल्री कवर अप कर चुका है अगर आप याद हो तो इसके अंदर मैंने आ और लासता हमारा सुलेंट इसके अंदर भी भाई घ्राइट बिल्कुल यह माने पढ़ना यह भी में इस लेबस में नहीं आने वाला स्टुटेंट्स याद रखेगा रहे तो उससे लेबस में तुटेंट्स आएगा क्या तो धार सुरेंगा स्टुटेंट्स यह जो दोनो आज हम cover up करने जा रहे हैं आपका molality जो की गुरुप A की अंदर आता था याद हो को आपको और molality और लांस में कड़ेंगे आज students small fraction क्या करेंगे small fraction so आज का ये video lecture याद रखेगा the core concept the core idea will remain same इन सभी तरीकों से इन सभी methods के साथ हम बता एकी चीज़ रहे होंगे student क्या बता रहे होंगे हम बता रहे होंगे concentration और concentration term का बोलने का मतलब क्या हुआ कि बिजया concentration में कितने terms में कितने form में express कर सकते हैं तो ये सारे नाम मैंने आपको explain करें था यह आप लोग ने previous video lecture देखा हो जो नहीं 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 देखा मैं सभी को advise करेंगा प्लीज जाए और इससे पहले वाला solution का introduction lecture उसको जाकर प्लीज देखे वाइट तो फजली फिलाल समझ आ चुका है कि आज की किसके बारे में है molarity के बारे में molality के बारे में और आपके more fraction के बारे में तो चलिए students फिलाल टाइम ना विस करते हो आगे continue करते हो जानते है किन चीजों को कैसे study कर जाता है यह मैं भी cover अपनी कर रहा है यह इसको cover करेंगे अलग class के अंदर fine यह हम cover कर चुके यह cover नहीं करना यह cover नहीं करना ठीक है चलि हटा दिया जाए चलि तो students अब बानते हैं हम लोग सबसे पहले start करते हैं molarity किसके साथ molarity molarity को पढ़ते हैं और जानते हैं molarity क्या बोलते हैं तो चलि जानते हैं molarity जी हाँ नाम यह सुन रखा होगा हम सभी लोगों ने 11th class के अंदर molarity symbol इसका होता है capital M और इस capital M symbol को हम लोग pronounce करते हैं molar जी हाँ इसको बुलाते हैं molar molar stand for molarity जी अब इस molarity को देखिए इसका formula आपको books वागरा है मिल जाएगा आपको school teacher उसको पढ़ाएदेगा और यह ऐसी कोई चीज नहीं है जो आप पहली बार सुन तो इसके definitions में आपको किताब मिल जाएगा इसका formula भी आपको books में मिल जाएगा लेकिन जो चीज concept के लिए समझना जादा जरूरी है वो है इसका concept जी हाँ जो चीज को समझने में जादा जादा important है वो है इसका concept सबसे पहले जानते हैं मुलारिटी हमें क्या बताती है या किसी भी solution के अगर मांग के चलो हमारे पास अगा मुलारिटी इंक को पता है if we already know what the molarity is तो हमें क्या किस तरही के information रहे है उस particular चीज मुलारिटी समझने के लिए let's consider an example एक example लेकर चलता है so example में मैं क्या लेकर चल रहा हूं let's say हम एक solution तियार कर रहे है solution जैसे की NACL solution तियार कर रहे है अब NACL solution कैसे होगा प्रपेर अनल solution के अंदर we have to add NACL in water NACL को water में डाला और हमारा NACL solution तियार होगा है तो जैसे स्टुडेंट्स अब NACL solution को हम लोग डाल रहे हैं पानी के अंदर लेकिन जब मैंने NACL water को add किया था उस time पर उस time पर हम लोगों नहीं तो NACL का quantity add calculate की ती और नहीं हमने water कितना लेके चल रहे हैं हमने उसकी quantity है वह करी थी क्या क्या हो रहा है कि अब हम लोगों ने क्या करा सिधा स्टेट है वन दोनों चीजों का आपस में mix-up कर डाला है उन दोनों चीजों को आपस में mix-up कर डाला है और हम मिक्स करने के बाद जहां सुनेगा श्चाहिए बाद ने का आपस दोनों चीजों को पाने में ढाला और तियार हो चुका है अब उस सॉलीशन का प्डाइट न टीजों अब ऑन लीटर वॉल्यूम मैं अलग से calculate करके measure करके अलग कर लूँगा अलग से measure करके इसका one liter solution को मैं अलग कर लूँगा और अब NACL जब मैं water में डाल रहा था उस time मैंने calculate नहीं कहा था कि मैंने कितना NACL डाला कितना पानी था मुझे नहीं पता था कितना solution त्यार हुआ था उसका मैंने एक लिटर ले ले अलग से हो और अब ध्यान सुनेगा students जो बताना चारों है अब इस एक लिटर solution में याद रखेगा अब इस एक लिटर solution में जितने भी number of moles बिलेंगे किसके solute के अब NACL solution में NACL आपका solute हुआ और water आपका solvent हुआ तो यहाँ पर हमें बात कर रहा हूँ solute के moles solute का moles मुझे बोलने का मतलब है कि मैं बात कर रहा हूँ NACL के moles के बारे में so अब NACL के moles जो मेरे एक लिटर solution है जान सुनेगा NACL के moles जो मेरे एक लिटर solution में dissolve हो चुके है इसी number of moles को हम लोग बोलते है molarity जी हाँ इसी number of moles को हम लोग बोलते है molarity chemistry के अंदर जब molarity जैसे concept को scientists लोग define कर रहे थे उस time में उन लोगों ने ये fix कर दिया था कि भया जब molarity define होगी when we are going to define the molarity तो volume जो लिए जाएगा solution को एक लिटर ही लिया जाएगा और solution का ही volume लेंगे solvent का नहीं solution का ही लिया जाएगा वो भी एक लिटर एक लिटर का मतलब है thousand amel okay thousand amel के लिए जी है right या आप लोग उसको thousand centimeter cube भी बोल सते है all right volume conversions कैसे convert करते हैं एक unit को दूसरी unit के अंदर कि भाया अगर हमें molarity को पढ़ना है तो यह तो confirm हो चुका है कि भाया solution का volume लिटर है इससे जादा नहीं हो it will remain one liter that's for sure इसके बाद number of moles अभ उस एक लिटर में जितने number of moles मिल गए वो ही क्या बनका है हमारी molarity यानि कि समझ में क्या हा रहा है कि ये दोनों ही चीज़े कहिना का एक दूसरे पर dependent है क्या है एक dependent relation है इनके बीच में एक dependent relation है इनके बीच में dependent relation से मेरे कहने का मतलब है कि अगर मानके चलो मेरे एक liter solution के अंदर मुझे जादा moles मिलेंगे solute के point to be noted अगर एक liter solution में जादा number of moles मिलेंगे solute के तो मेरी molarity भी जादा होगी और वही पर अगर एक liter solution में मेरे को कम number of moles मिलेंगे solute के तो मेरी molarity कम मिलेगी तो यहाँ पर हम कहिना कहिन direct relation बोल सकते है किसके उपर कि molarity और number of moles एक दूसरे के उपर कहिना कि इनकी जो value है यह इस ही को define करता है तो याद रखेगा अब अगर मैं पूरे concept को conclude करूँ जान सुनेगा अब अगर अगर इसा पूरे concept को conclude करूँ तो conclusion से समझ में आ रहा है कि molarity क्या होता है it is defined as the number of moles of solute dissolve in one liter of solution or I can say thousand ml of solution moles come molarity come किसके अंदर एक liter of solution अब इस concept को थोड़ा सा और अच्छा बनाने के लिए थोड़ा सा और command बनाने के लिए काम करता है इसका एक और example लेकर चलता है अभी मैंने आपको उपर से मीचे लेकर आयता पहले मैंने solution को define कर रहा फिर number of moles को पिर molarity अब एक काम करता है इसका उड़टा चलता है और let's see हमें क्या समझ में आ रहा है या किस तरीके की information हम को से मिल पा रही है ये समझते हैं So students let's consider एक solution है जिसकी आपको molarity जिसकी आपको molarity 0.5 M 0.5 M 0.5 M 0.5 M molarity already given है So now what do we understand by this What do we understand by this 0.5 M So 0.5 M correlation अब नीचे से ओपर जा रहा है Now we have to move from bottom to top So bottom to top मुझे ये बोल रहा है कि भाया जो भी molarity होगी मैं क्या बोल रहा है कि जो भी molarity होगी वो क्या बता रही होगी कि भाया जितनी भी molarity है इसका मतलब उतने ही क्या number of moles क्या उतने ही number of moles किसके solute के dissolve है किसके अंदर एक लीटर solution के अंदर एक लीटर solution के अंदर So as you can see students की 0.5 molarity से मुझे दो चीजे अपने आप पता चल रही है और वो दो चीजे क्या-क्या है मुझे इससे इतनी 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 information मिल रही है कि 0.5 का मतलब है 0.5 mols present होंगे किसके solute के किस में present होंगे 1 liter and as I say कि भया molarity में ये जो चीज रहेगी ये फिक्स रहेगी इत विल नेवर गॉना चेंज ये चीज फिक्स रहेगी ये कबीच बदलेगी नहीं तो अगर मान के चलो में है 0.25 mols 0.25 mols तो उसका मतलब क्या होता 0.25 mols एक लिटर के अंतर अगर मालनों में लिटता है 2 M 2 molarity 2 molarity का मतलब क्या निकल आता कि 2 mol present है किसके अंदर एक लिटर के अंतर तो simple था fundamental है कि भया molarity हमको ये बताती है कि कोई भी solution अगर तयार करा गया तो अगर हम उसका एक लिटर ले रहे है तो उस एक लिटर में कितने mols मिलें mols अगर कम molarity कम mols अगर जादा molarity भी सब याद रखेगा जो students अपने एक pen और सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि molarity हमको बताती है the number of mols of solute present in one liter of solution एक liter solution में कितने number of mols present हम वाइक चलिए अब इसको आप लोग चाहे तो इस concept को आप लोग कर ले जोगा वीड़ो को पॉस करके क्योंकि फिलाल में इसको रभ करने जा रहा हूं क्योंकि रभ करने के बाद हमें इसके आगे के और भी concept इसका mathematical form भी जानना होगा जी So the next part we have here कि mathematical formula mathematical formula क्या होता है molarity का इसको जानते हैं So mathematically So mathematically अभी हमने जो definition पढ़िया को इसको फॉलॉप पर है तो उसके अकोड़ी molarity that is capital M is your what do we call number of modes of solute that is and B upon volume of of solution but किसमे liter में याद अरकेगा volume तो लेना है but किसमे liter में अब जो students here video lecture straight away देखना है पहले आगर के तो नहीं बताता हूं कि a standard convention लेके चलते हैं हम लोग students chemistry में आद अरकेगा whenever we write A or 1 whenever we write A or 1 तो इस A or 1 समत्तब होता है हमारा यह रिप्रेजन करता है हमारे solvents को whenever we write B or 2 तो यह हमारा रिप्रेजन करता है किसको solute को यह हमारा रिप्रेजन करता है आपका solute को alright so यह रिखेगा है जो NB लिखा है N होता है number of moles and B stands for solute को यह पर लेज़े number of moles volume of solution so अगर मैं number of moles को formula थोड़ा सा और open करता हूं that is NB तो इसको formula होता है class given mass इसको अपने WB गनाएंगे upon me molecular mass upon me molecular mass that is NB यह होगा आपका WB that is the weight solute को weight की वनोगा और इसको divide कर देंगे now the next part we have here is your volume कैसे की standard definition molarity की volume होना चाहिए किसमे liters में सो याद रखेगा volume of solution जो होता है यह हमें चाहिए liters but sometimes in numerical it is given in it is given in ml तो आप सब लोग जानते हैं कि अगर आपको ml को convert करना होता है जानते हैं तो यह आपको इसको 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा सो आपको आपको इसको सो आपको आपको से यहां पर मेर पास volume of solution आचुका है in terms of liter ml की terms में आचुका है और नुमर और मोल का मेर पास है अगर हम इन दोनों values को molarity का जो standard formula है अगर इसने पूट कर देते हैं तो molarity का final formula molarity का final formula क्या अबन करके निकलके आता है student से देखेगा wb upon mb upon volume of solution upon 1000 इसको मैं simplify करता हूँ यह बनता है आपका wb into 1000 upon mb into volume of solution समझे लोग कुछ लिए simple mathematics है nothing else it's just simple mathematics आप देख सकते है simple mathematics है 1000 को पर देखेगे but यहाँ पर एक चीज़ का आपको खासा ध्यान अफमा पड़ेगा और वो क्या है और वो students यही चीज़ है कि यह जो 1000 लगावाए नहीं यह 1000 का unit convert करने का purpose है just use for the conversion of unit unit भी कैसे कि यह आपके volume ml में था इसको लीटर मोला रहा है क्योंकि condition यह कहती है कि volume लीटर में ही होना जरूरी है और यह जो इसके इस दा formula for your but do we call molarity यह पको formula बन जाता है molarity के लिए other than this as you can see कि अगर जो standard formula है molarity का इसना आप देख सकते है कि इन्युमिरेटर में लो लो लेके चल रहे है moles और दिनॉमिरेटर में हम जो डिवाइट कर रहे है इसको डिवाइट कर रहे है लिटर वॉल्मिरेटर में तो उपर है mols जीचा आगे लिटर याद रखेगा students की जो unit होती है वो होती है mols per litre point of quantity discrete students mols per litre सो याद देख सकते है आप लो this is the complete formula derivation for the molarity maximum question में हम लोग इस formula को यूज करेंगे अगर मैं CBAC की बात करूँ लेकिन IIT जे और NEET के अंदर we have to use the concept concept यूज करना आना चाहिए हम हाँ पर formula पर बेस question कम आते है concept पर बेस जादा आते है question based question जादा आते है या तक कि का यह आपके CBAC में काम करेंगा maximum जोगों पर लेकिन अगर मैं JINIT में जो लेवल थोड़ा होना शुरू होता है analysis के अंदर तो महा पर हमें इसकी basic definition जो मैंने concept आता starting में उस पर हमें switch करना पर सकता है लेकि maximum numerical से आप चाहे तो you can use either this formula और this one यह दोनों में आपको ऐसे formula use कर सकते है molarity के लिए right so as you can see आप सब लोग चाहे तो वीडियो को पहुच करके इसे copy कर सकते है fine क्योंकि अब मैं इसको again हटा करके molarity के उपर अब एक आदा portion देख लेते है यह formula जो यहां पर लिखा हुआ है इस formula को यहां पर हम लोग as a piece छोड़ देते हैं और चानते हैं कि अब आगे कैसे चीज़े और समझी और पड़ी चाहिए चाहिए चलिए students अब एक formula देखते है question देखते हैं right question क्या बोलता है question देखते है ah let's say a question let's say a solution of 540 gram of glucose इसका मुरमा सबु कियावन है 180 is dissolved in sufficient water to form form 2 liter solution जिया 2 liter solution आपको तियार करना है question बुला है calculate calculate its molarity calculate its molarity इसकी molarity आपको calculate करने आने ची so question copy कर लिजी आप सब लो video को pause करके try करे फिर मैं आपको solve करके दूँआए question question right video को pause कर लिजी का पहले try कर लिजी play try आपके देखते है यह होता है question के अंदर as you can see किस वार हमे volume जो है students 2 liter में दिया हुआ आपको आपको volume liters में अगर दिया हुआ है then there is no need to use thousand in the formula students जाद रखेंगा मैंने बताया था thousand इसे लगा हुआ है आपका ml liter बन जाए लिकेन अगर आपको 1000 volume अगर लिटर में दिया रखेंगा there is no need to put 1000 this formula then we will simplify करके यह लिख सकते है right so this is the formula we have here as you can see this formula के अगर थीन है W भी होता था weight of solute और यह पर solute क्या है आपका glucose कितना weight है 540 g molar mass solute का MB molar mass solute का भी दे रखा है 180 यह भी दे रखा है or as you can see आपको volume भी रखा है that is your so do we call कितना एक दो लीटर तो अगर मैं थीनों वैलूस को आपको पूट करता हूं so straight away मेरी वैलूस को पूट करने के बाद यह वैल्यू आजाती है 1.5 molarity इसको आप लोग याद रखेगा moles per liter भी रिख सकते हैं students moles per liter भी रिख सकते हैं as you can see students higher version question आजाता है चली सबस्ते हो कैसे आता है copy करने सब लोगो ने easy था question था कुछ भी नभी और आगे इससे अचाचा numerical आपको देखने को मिलेंगे molarity को right अटादे जाये इस चली G now the next part we have here is relation between polarity and density of solution point to be noted density of solution yeah कई बार students ऐसा भी थेखने में लेगा आप लोगो को कि आपको questions के अंदर straight away polarity के लिए जो volume को formula में देखने के volume चाहिए होता molarity define करने के लिए कई बार numerical में आपको volume में देखरके वो straight away आपको density of solution देखा होगा और भी माश से आपसे बोलेगा कि अंदर आपको value होगी तो आपको एक relation पता और अच्छी density के बारे में right so याद रखेगा density formula i am sure आप सभी लोग जानते है density formula होता है mass by volume but यह पर students again confused होते है students यहाद रखेगा इस formula में अगर आप density solution के लिए और denominator में जो volume आएगा वह भी आपका solution का ही होगा so यहाँ पर मैं इस value को simplify कर सकता हूं volume or solution को आप यहाँ ले जाहिए और इस formula दूसरे तरफ denominator में लिए आते हैं काम करते हैं माज़कों में डब्लीव कर देते हैं तक ही standard convention में याद रहे तो यह रहेगा आपका weight of solution upon विचार के आपके density को जाहेगी row density row right so as you can see volume of solution as you can see denominator में किवान है volume of solution में आपका already किवान है तो अगर मारकर चली volume of solution की यह value मैं molarity case formula में put करता भी हूं so in that case यहाँ formula simplify करके अन जाएगा that is weight of solute multiply by density upon molar mass of B and नीचे दिममेंटर में आपका आजाएगा weight of solution जी आप लोगों का weight of solution तो as you can see formula आप लोगों के आपर लगा सकते है as you can see कि हम उस formula में अगर density है हमारे पार so instead of volume we can use density here so इस concept को भी हम लगा सकते हैं वहाँ पर आप देख सकते हैं कि this is the relation between the molarity and density of a solution तो आप चाहे तो इस अगें copy कर सकते हैं और अगें इसको हटा करके अब हम लोग कर लोगों को पी सब लोगों ने जी बिलकुल आगे चलते हैं और अब कुछ questions देखते हैं इसको पर लेकिन एक चीज जो students आप से discuss करने चाहता हूं वो यह कि whenever we have a question on density या कभी-कभी मानने जो molality और density पर मिलकर कर को question आ जाता है तो उस पर जनरली आप लोगों को molality भी साथ में पूछलता है molality जी बिलकुल तो फिलाल इस particular relation के उपर numerical देखने से पहले हम एक numerical और देख लेते हैं आपके molality concept के साथ देखें पहले उसके पहले हमें molality डिसकस करना पड़ेगा तो फिलाल हम लोग बात करते हैं आपके अगले topic के स्लियारे में जो की कहलाता है आपका molality जी हाँ तो नौ students अब हम बात करने जा रहे हैं आपके next concept के बारे में जिसको आप लोगोंने में अगें in your 11th class which is called molality symbol होता है इसका small m और इस small m को हम प्रनाउंस करते हैं molal याद रखेगा molality का symbol था capital M इसको बलाते हैं molar इसको बलाते हैं और इसको बलाते हैं आपका molal इसको बलाते हैं molal तो दोने में फरक हैं वो capital M है यह small m right so now as you can see कि यह हमारा molality होता है और again molality का formula इतना important नहीं है इसका again definition इतना important नहीं है जो चीज़ इंपोरेंट है अगें वो है इसका concept तो firstly we need to understand its concept किसा concept क्या होता है जी सो firstly अगर इसका concept सहनना चाते है तो इसका concept मैंने पोई चीज़ बतायती कि sorry molality मैंने पोई चीज़ बतायती कि मैंने मैंने जो इसका example यहाता वहाँ आपर हम लोग जब solute और solvent को आप अशे mix कर रहे थे तो वहाँ पर mix कतर है हम लोग ने इसका ध्यान नहीं रगा थे कि कि इतना solute कितना solvent डाला उसे हमने खाली जान दोनों को mix कर देता और हमने solution त्यार कर देता उसके बाद हमने उसके molality calculate कि लेकिन molality के अंदर थोड़ी चीज़ अलग हो जाती है molality से क्या होती है कि अगे लेट से कि for example मैं फिर से example लेता हूँ आपना solution का तौर पे तो लेट से sugar solution in sugar solution क्या होगा sugar solution में हम sugar को water में डालेंगे तो आपको sugar solution त्यार होगा आपका sugar क्या होगा solute और आपका water होगा आपका solvent लेकिन now students कि इस case में molality define करने के लिए हम लोगो क्या आपड़ेगा अब हम लोग क्या करेंगे इन दोनों वो mix करने से पहले याद रखिए का इन दोनों चीजों को solute और solvent को mix करने से पहले हम लोग पहले से ही solvent का यानि कि water का 1 kg amount याद रखिए का water का 1 kg weight पहले से ही measure करके अलग कर देगा यानि कि molality बढ़ाते है मैं आपको मिक्स कर रहे है तो महां पर हमने पहले से measure नहीं कराता कि हम कितना water ला रहे लेकि molality के लिए आपको ये पहले से ही अलग से measure तरके अलग करना पड़ेगा कि जो solvent ले रहे है जो water ले रहे है वो आपका 1 kg भी होना चाहिए amount के में 1 kg weight ही उसका 1000 gram उसका amount होना चाहिए इस बार में बात हो रहे हैं पर कि अगर हम molality study कर रहे है solution की तो 1 kg क्या लेके चल रहे है हम लोग आपका solvent यहां पर हम लेके चल रहे है आपका 1 kg solvent volume नहीं इसका याद रखेगा weight लेकर चल रहे है जैसे कि आपका 1 kg solvent लेकर चल रहे है और अब इस 1 kg solvent के अंदर हम dissolve करेंगे solute के quantity यान कि solute के moles तो यहां पर हम डिजॉल करेंगे solute के moles मोल्स ही क्यू बात कर रहा हूं मैं याद रखेगा हम chemistry के अंदर ऐसा unit के तौर पे quantity को gram kg ml मेजर नहीं करते chemistry के अंदर हम यहां बात करते है moles के बारे में तो moles ही यहां पर हम बात कर रहा हूं तो यह moles कुछ और नहीं यह आपके amount of the substance quantity of a substance को ही represented रहा है तो याद रखेगा यहां पर आपके number of moles of solute है यह आपके number of moles of solute है यह आपके solute की quantity बता रहा है किसके अंदर 1 kg solvent के अंदर जी So 1 kg solvent लिया अब उसके अंदर number of moles solute को add करा तो याद रखेगा 1 kg solvent में जो number of moles solute के dissolve होंगे students any number of moles को again हम यहां पर नाम दे जते है molality जाद रखेगा any number of moles को हम लोग यहां पर नाम दे जते है molality So as you can see again कि जब हम लोग molality को standard definition अगर हम बात करे इसका standard तरीका Sanders लोगो ने explained कियाता अगर मैं उसकी बात करूँ तो उनने again 1 kg solvent को नोने fix pre-refined करके चलेते कि विए यह तो fix रहेगा it will never gonna change यह change नहीं होगा next thing जो आपको समझनी होगी वो समझनी होगी कि 1 kg solvent के तौर पर 1 kg solvent के साथ हम लोग यह जो fix रहेगा अपको concept यह बोल रहे है कि जो moles रहेंगा solute के वह आपके molality में रहेंगा यानि कि अगर 1 kg solvent में solute के जादा moles जा रहे है तो समझ जाएगा उसकी molality भी जादा मिलेगी क्यों क्योंकि again यह दोनों इस दूसरे पर depend कर रहे हैं याद रहे हैं यह दोनों इस दूसरे पर depend कर रहे हैं Depend करने का मतलब अगर आपके solvent में जादा solute के moles जाएंगे तो आपको molality भी जादा मिलेगी और अगर solvent में आपके कम नमर आव moles जाएंगे तो आपको molality भी कम मिलेगी तो students मैं पर अगें बताना चाहूँ मैं आप लोगों को तो यह दोनों एक दूसरे पर dependent relation पर represent कर रहे है एक किलोग्राम solvent में moles जादा तो molality जादा एक किलोग्राम में moles कम तो molality कम तो इसकी value यहाँ पर इस पर depends कर दो तो अगें यहाँ पर समझने वाली जो बात हो यही है कि concept क्या बोल रहे है अगर आप सब लोग रेज़्टर पहन वहरा रख करके बैटे वे हैं तो आप यहाँ पर अभी इसको लिखली जागा जो मैं बोलने जा रहा हूँ अब definition of molality क्या बंती है definition of molality क्या होती है it is the number of moles of solute that is dissolved in 1 kg of solvent जाद रखेगा number of moles solute that is dissolved in 1 kg of solvent G जाद रखेगा that's how we define the concept of molality लेकिन अगेन इस concept थोड़ी और command बनाने के लिए कि काम करते हैं इसका reverse case लेके चलते हैं यानि कि अगेन अभी हम उपर से नीचे आईते हैं अब हमें काम करेंगे हम लो नीचे से उपर की तरफ चलते हैं और study करते हैं कि एक solution था जिसकी molality 1.25 small m 1.25 small m है G So now what do we understand by this तो students again इसका concept समझने के लिए आपको थोड़ा सा आगे चलना पड़ेगा So concept बोलता है कि जो molality होगी वही क्या होंगे आपके क्यों होंगे क्यों होंगे ये दोनो एक दूसरे पर depend कर रहे हैं बिल्कुल सही So now what gonna happen कि 1.25 molality मुझे बता रही है कि 1.25 moles किसके solute के present होगे किसके अंदर 1 kg of solvent के अंदर 1 kg of solvent के अंदर कि ये जो value है 1 kg solvent रहेगा ये predefined रहेगा कि बया 1 kg या 1,000 gram ही लेके हमें चलना है और as I have told you कि जो molality होगी इतने ही number of moles किसमे 1 kg है जैसे मैंने बजाता है दोने से डिपेंड करी दूसरे को बजी तो अगें यहां पर आप समझतकते हो कि मानके चले कभी भी आप IDJ या नीट में कोई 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 कर रहे हो and you find a molality then you have to use its standard definition जो यह बोलता है कि इतने ही moles किसमे 1 kg है तो आप समझतकते हो कि इस particular चीज से आपको दो information अगें बहुत useful information मिल जाती है पहला solute के आपको मोल्स मिल जाते हैं और दूसरा आपको 1 kg solvent की quantity भी मिल जाती है so as you can see this is how we define the concept of molality अगर अब आप लोग चाहे तो इसे आप कोपी कर ली जागा वीडियो पॉस्ट करके fine क्योंकि आप मैं इसको थोड़े में रभ करने जा रहा हूं तो पर इसे कोपी कर ली जागा आप सब लोग जी क्याड़े कापी के mathematical formula के ओपर molality के mathematical formula क्या होता है इसका देखेगा formula define करने के लिए हमें इसकी जो definition जो standard definition molality की हमें वो यूज कर रही हो तो इसकी standard definition क्या बोलती है so अगर मैं standard definition की बात तो molality की molality होता है small m it's a symbol it is your number of moles of solute symbol इसका होता है B upon weight of solution इस बार याद रखेगा solvent लेके चलेगा इस बार क्या लेके चलेगा solvent का weight उसका mass लेके चलेगा और जैसे कि आप सभी लोग जानते है number of moles time सब्सक्रांट में एट्रखाइब से इंभा आहते हैं त्रख्षिक्ति लिशुयर है कि दो świतकी सब्सक्रांट कर दोसिते हैं आप में अः़ीएं आयोग मो पर आपका जो वेट ओना चाहिए वो किलो ग्राम में होना चाहिए उप्तर देस्य के बाद हमार्य आरजाता है कि मानके चलिए अगर रम वेट ऑप सॉल्में लेके चलते हैं किलोग्राम के अंदर याद रखे गा जो आपको आपको इस चांदर सिंबल ए होता है जो रो जो शुटिन भूल आ होने होता हो अbam मतलब होता है स्वालिट इंक तुक मतलब होता है आपका स्वाल्वें आपर वेट ओगते हो आपको इचाल वाइड तो सम्टाइम्स आपको जो डेट ऑफ सॉल्वेंट होता है वो ग्राम में दे रखा हो और ग्राम को थाजन आने के लिए यू हवावट इपाइड इस तो आपके नुमिल जो नुमिलेटर तर्म है और यह जो नुम्रों मूल से आपके जिसको अगर मैं सिंप्लिफाइब करूं तो सिंप्लिफाइब करके यह फामूल आपका बनाया है यह फामूले में जो तो लगा हुआ है यह हुआ। आपका चिरफ यूनिट कनवर्शन इसकी उनिट के वेट को किलो ग्राम बनाने के लिए यूज करा जा रहा है अगर आपको वेट अल्रीड के जिस में दे रखा है यहां पर तो आपको यहां पर थाउजन पूट करने की ज़रुवत नहीं पड़ेगा अब अब जो एक्चुल फॉम्ला ओल्री अटी का उपर तो अमने नुमिरेटर के मोल्स और दिनामने टरमने का लिखा है अब एक चीज और थोड़ादा दिमां में क्लिपाय करने के लिए काम करते हैं यह फॉम्ला लगब लगग आप लोह का मुलारिटी जैसा ही आपको दिख रहा होगा लेकिन अगें अगर मैं मुलारिटी के फॉर्मले की बात करूँ तो वो होता था कुछ ऐसा कि इसके अंदर हम लोग इंस्टीड ऑफ कि वेट की ना बात करके वहाँ पर हम वॉल्यूम लेदे तो कौलारियर जारी कि ही यहां पर हम बात कर रहे हैं वोल्यूम ओफ solution के बारे में और आइट जाद अखिएगा this is how we define molarity and this is how we define molality अब आप चाहे तो वीडियो पॉसकर के से copy कर लीजीगा इसको मुरब कर देगे जी copy कर दे हैं सब लोगों ने जादे शौब चलिए आप स्कॉट आ देते हैं students और आप देखते हैं इन दोनों पर कुछ particular questions जा इस पर को समझते हैं कि इस पर questions कैसे आते हैं fine questions समझने के लिए so now question says here acid solution of H2SO4 water was prepared by dissolving its 49 gram in 250 ml of oh sorry 250 gram of water 250 50 gram of water question है calculate calculate its molality इसको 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 एक और तरीके से पूछ सकता है आखना calculate its it's it's concentration in in terms of moles इस पर केजी यहांद रखेंगा students मोल्स पर केजी कंडिशन पड़ायती मैंने कि चाहिए molality की बात कर लीजे चाहिए molality की बात कर लीजे सारगा सारा है क्या सारगा सारा students क्या होता है आपका concentration ही होता है तो सम्टाइम कोशन में आपसे पूछन के लिए मोल्स पर लीटर में तो मैंने भी आपको पड़ाया था कि मोल्स पर लीटर का मतलब होता है molality और मोल्स पर केजी का मतलब होता है molality तो सुटेंट यही लिखने का यहां पर मतलब क्या हुआ कि यह कुशन आपसे पूछना है क्या निकालने के लिए molality calculate करें जिन सुटेंट को ना पता हो ने बता दता हूँ कि हाँ पर आपको atomic mass पता होना चाहिए क्योंकि एक्जाम में नहीं देगा आपको atomic mass given है hydrogen given है 1 sulfur का given है 62 और आपको oxygen का molar mass या atomic mass given है 16 यह पहली बात तो चलो पहले काम करते हैं कहीं साइड में आप लोगों कहीं रफ बफ में molality का formula लिख लो molality का formula अभी पढ़ायता students wb solute multiply by 1000 upon molar mass of solute multiply by weight of solvent right पढ़ायता मैंने आपको 1000 कब लगेगा जब kg में दे रखा हो और आपको पास formula अब देखे student formula को देख करके pick करना आना चाहिए आप लोगों को कि भीया इद में से क्या के चीज़े हमें गिवन है और क्या कि हम लोगों इसकंदर put कर सकते हैं बिलकुल तो चलो पहले question को पढ़ो language समझो और अगर एक बार आप पढ़िता समझ में नहीं आती तो दुबारा ठीक है आप चाहे तो वीडियो को pause करके question try कर लीचेगा और फिर वीडियो को resume करके आप लोग answer देख सकते हैं ठीक है मैं start कर देता हूं final question surely students यहाँ पर आपको weight of solute क्योंकि solute यहाँ पर आपका sulphuric acid है वो आपको दे रखा that is 49 gram weight of water water यहाँ पर solvent होगा पढ़ा था मैंने आपको acid solutions में water क्या होता है solvent weight of solvent हमें कितना that is out to be 250 grams ठीक है इसको gram में रहें दो 1000 लगा रखा है यह चीज आपको student खूद निकाल ली molar mass किसका H2O4 का जो भी element है उसके ratio से उसको multiply कर दो क्या करो उसके ratio से उसको multiply कर दो बाद में क्या करो उनके toy mass को put कर दो sulphur का toy mass कितना था 32 multiply by 1 oxygen कितना था 16 multiply by 4 student यह आएगा 2 32 plus 48 sorry 32 64 students यह आपका आजाएगा 98 U कितना जाएगा हुआ जाएगा तो देखो students formula में कितनी बनीगी हाप आपके लोग के अप morality is out to be how much 49 multiply by 1000 upon 98 multiply by 250 यह गया 4 से यह गया 2 से क्या आपको student 2 2 याद रखेगा units के marks होते है I repeat unit के marks होते है answer लिखने के बाद unit मत बुलिखना बूलेगा unit है आपके students 2 moles per kg क्या unit students आप लोग की 2 moles per kg right तो सब को समझ में आता है इतनी बात सभी को हटा दिया इसको students सब हम लोग हटा दिया इसको students चलिए हटा के इस numerical को अब अगला टर्म समझते है students small fraction ठीक है और जानते है कि समने solution copy कर लिया समझ में आरा होगा नहीं समझ आरा होगा कोई बात ही देरे देरे समझेंगे approach develop करेंगे में पाइंगे अपने को बढात है सब अगे दिखे लोग की और फारन कुछ से का था था सब्सक्राइब अब पर सकते हैं सो अब मैं आपकी गूप बी गूप अब एससे मुलारिटी गूप बी में से जहां पर हम अब्डिया मास की बाद करते हैं आसनों में मुलालिटी को कर तुकी है सो नेजस्ट दििसक्त है है कि अत हम पैंसे कर दिसक्त कर रहे हैं मोल प्राक्षिन सि्मछ सील त्थी तभलं रैक्षान crystal Crypt दिस आप निया जब एations up नेञे मतलब होता है Crusade अब रेशो मतलब होता है अपार्ट अप्संधिंग का मतलब है कि यह दर सकाम लोग प्रैक्टिकल सिंग्निफिकेंस जाने प्रैक्टिकल इंग को यह बता रहा है कि पूरे का कुछ हिस्सा जैसे कि अगर हम कोई अगर मैं मान के चलो मोल फ्रैक्टिकल वात कहुंट सुलुशन के रहा है तो इन दोनों के ही पारिकल सापको सॉलुट्टिक्ट में देखने को मिलेंगे So same way, अगर मैं मान के चलो, mole fraction की बात करू, solution ये concept की रखाग, solution पे लगाओ, अगर मैं mole fraction का concept, तो ये वज़ ये समझ में आएगा, कि पूरे solution में से, जान सुनेगा, पूरे solution में से, कितना हिस्सा solute बिंट ने लिया है, और कितना हिस्सा solute ने लिया है, याद रखेगा, how much part is occupied by solvent, and how much part is occupied by solute, ये हमको बताता है, mole fraction, इसका मैं एक और एक्जांपल देता हूँ, तो भी marker आपका पूरा हो जाता है, same way अगर मैं इस marker का body cover, refill, cap सब अलग कर देता हूँ, तो उन सभी को, हम बोल सकते हैं कि these all are your fractional parts, ये सभी के सभी आपके fractional parts है, लेकिन अगे जब इन तब को जोर दोंगे, तो आपको complete a single body मिल जाएगे, तो में single unit मिल जाएगे, एक single particular body, तो same fundamental आपका mole fraction का भी होता है, तो mole fraction, यादखें किसी भी solution का mole fraction से, हमें practical का information मिल गए, देखें ऐसा concept जाना जरूरी है, concept जाने के लिए मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ, क्योंकि जब हम लोग मोल fraction का आगे, बहुत जोगा पर use है, आगे जाके, mole fraction calculate करेंगे, gas वाले solutions के अंदर भी, liquid वाले के अंदर भी, आगे जाके आपको mole fraction पढ़ना है, फैपर फेस के अंदर भी, तो वहाँ पर भी आप concept तभी समझ पाऊगे, जब इसका core concept पता होगा, तो core concept इसका क्या है, कि solution का mole fraction, याद रखेंगा, mathematical formula is not अगर are concerned, में इस समझ के आ रहा है, किस तरीके क इसका क्याक है, चान सुनेंगा, अगर कोई solution तयार करा रखेंगा, तो solution के अंदर, कितने particles कर पतिया कितना हिस्सा, solute ये लिले लिया और कितना हिस्सा, कि जिसमें हमने, तेन चीज़ों को आपस में mix किया और, तेन चीज़ों को led ती हम ये की, मिक्स क्या है, तो क्या होगा उस solution में more fraction इसका B का और C का A B और C, तीनों में more fraction अलेलक हो सकता है और उस more fraction से हमें का समझ में आएगा, हमें किस तरके का information में इस समझ में कितना इसा solute A ने या substance A ने occupy कर रखा है, कितना इसा B ने occupy कर रखा है, और कितना इसा C ने occupy कर रखा है, यह information, यह significance, यह practical significance होता है आपके mole fraction Mathematically तो जैसे आप देखी रहे हैं कि fraction का मतलब होता है ratio और आप देख सकते हैं कि यहां पर लिखा हुआ है mole, तो अगर mole और ratio दूना शब्दों को मिला करके समझू, तो समझ में आ रहे हैं कि यहां पर बात रही किस के बारे में, यहां पर हम बात कर रहे है, ratio of moles के बारे है, अब moles के ratio लेने से मतलब क्या हुआ, moles के ratio लेने से मतलब है, कि तुम जिन चीज़ों को मिला करके mixture तयार कर रहे हो, जिन चीज़ों को मिला करके solution तयार हो रहा है, उनी के moles का ratio, so कुछ नहीं है यह, it's just a ratio of moles, किसके moles, solvent के भी moles हो सकते है, solute के भी moles सकते है, और अगर तीन ची right, तो याद रखेगा, it is just a ratio of moles, और जैसे कि मैंने बताया, कि अगर मैं solutions की बात करता हूँ, यह ABC वाला किससा हटा देते हैं, फिलाल, कि आप लोग चाहे, तो solute का भी mole fraction निकाल सकते हैं, और चाहे, तो solvent का भी mole fraction calculating करा जा सकता है, पर अगर याद रखेगा, चाहे आप solute का es आप शोलुएंट का लूए निर्काले वादो आपको कचा प्रूएंगे लाई है चाहे आप स्लुएंट का ले ने का लूएंगे then you have to put number of moles of solvent in numerator और इसको हम लोग दिवाइड कर देंगे तोटल मोल से जी हां और इसको हम दिवाइड कर देंगे आपके तोटल मोल से अब क्यूंकि बात हो रही है solution के बारे में solution के स्वेल के बनता है solute से और solvent को mix करके बनता है तो क्या मतलब निकलता है इसका कि students solution A plus B का है पर क्या मतलब निकलता है इसका यहां पर यह मतलब निकलता है कि total moles यानि solution के total moles अगर चाहिए तो इसके लिए simply क्या करना पड़ेगा आपको solvent और solute के moles को भी add करना पड़ेगा क्यूंकि solution इन दोनों से ही मिलकर बनाया गया है तो यहां पर जो total moles और solution है वो बेसके लिए आपको कैसे मिलेंगे वो आपको मिलेंगे solute के moles और solvent के moles को add करके इन दोनों के moles को अगर हम add कर दे तो हमको मिल जाते है है solution के total moles total moles जी हा लेकिन अगे basic approach basic fundamental remains basic चीज़ वो यही कह रही है कि भाया जिसका mole fraction इकाल रहे है उसके mole सूपर solute के mole fraction इकाला solute के mole सूपर solvent का mole fraction इकाला solvent का mole सूपर और divide कर देंगे total से यानि कि जो denominator term है as you can see the denominator will remain same दोनों में denominator सेम रहेगा चाहिए solvent के निकालो mole fraction या solute के बस परके तो किस चीज़ का numerator term का चलिए अभी तो मैं आपका solution के context में explain कर रहा हूं mole fraction let's say कई बार आपको पूश्चन कर रहे हो और किसीवी चीज़ का अगर आपसे बोल दिया mole fraction निकालो या mass fraction निकालो all fraction mass fraction सेमी चीज होती है बस जहां पर आप मोल्स कर रहे हैं उसके अगर आप weight को पूट करना शुरू कर दो उसके अगर आप मास को पूट करना शुरू कर दो तो उसको आप नया नाम दे देंगे mass fraction कि मैंने लिखा भी था last video lecture के अगर जी तो क्या होता है यह कि याद रखेगा कि जिसके भी moles आपको देना है उसके moles उपर और जिसके moles निकाले उसके नीचे और अगर माननके चलो आपको कभी कुछन बोलागा कि किसी कभी mole fraction निकाला है simple straightaway तरीके में तो fundamental concept दिमाग में रखेगा कुछ नहीं करना नहीं है हमें याद रखेगा formula नहीं रखना formula नहीं के लिए किताब हैं हमें समझना है तो concept समझना है इस ग्रूटल एक्षर के तुरू मालग को सब्सक्रांस भी है उसके mole fraction निकाल तो इसके mole उपर रखे और डिवाइड कर दो total जैसे कि लेट से अगर हम लोग a plus b plus c का mole fraction निकाल रहे है तो let's say अगर आप mole fraction c का निकाल रहे हो तो आपको c के mole रखने पढ़ेंगे numerator में और इसको आप अगर आप इन दोनों mathematical term को एड करते हैं याद रखेगा अगर आप इन दोनों mathematical term को add करते हैं तो in that case याद रखेगा solute का mole fraction और solvent का mole fraction किसके कोल होता है मिशा रखेगा 1k कोल रखेगा solute और solvent का mole fraction होता है वो मिशा 1k equal देखा जाता है आप रोख चाहिए तो इसे अलग से अगले टोपिक पर आने जा रहा हूं याचली topic पहले बात में जाएंगे पहले इसका एक कोशन लगालते हैं वाइट जबते हैं और चलीट आपक टोपिक क्यों मिलकूल चलीए कोशन लगाते हैं स्टुडेंट्स की कैसा होता है इस पर कोशन अगर आता है मौल फैक्शिन पर जी कोशन लखते हैं कोशन है calculate mole fraction of let's say 40 gram of NaOH in 54 gram of water 40 gram of NaOH in 50 gram of water if you want it, you can solve it first and try it in the students, I will give you a mass NaOH 23, oxygen is 16, hydrogen is 1 right, solve it, then try it in the students so, the first thing you have to get is moles कफिस्टोनिया कारते हैं तो अगर आप मास को अगर वह आपको फिरसे बोल रहा हो आपको मास करेंगे के लिएक जुआ निरहा हिविपल र चैन्थ का वित गों को सब्सक्त करें थीडसे फिल्षें क रहा ह अंगे कंवंनम हो कीव छाफिन माद जिँवन माद पाल था अ कंवह भुर मास्ट एंडको मां वा टाइन 2. 1. water के मोल्स उसके बाद निकाल सकते हैं अपना मोल-व्रैक्शन प्रैक्शन मोल्स उसके यह स्वेलें हैं आप लिसे निकाल रहे हैं अपने मोल-व्रैक्शन तिस्का भी हो जिसका भी solid solvent? जिसका भी मोल fraction निकालर है उसके मोल सुमें नुमिने रेज भाइब बाइब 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 टू तो अनौ पाइब डिया बाइब बाइब टूटल का मतलब this plus this one plus three that is ought to be one by four that is ought to be 0.25 और जैसे कि मैंने बतायता कि water का mole fraction for water के moles upon total moles that is ought to be three by four that is ought to be 0.75 अगर आप यह नहीं भी calculate करना चाहते तो इसका अभी मैंने तरीका समझायता कि दोनों का mole fraction किसके को होगा कि इसे मैं अगें राव करने वाला है कि इसे मैं अगें राव करने वाला है वाइट चलिए अब आते हैं एक ऐसे numerical के बारे में students एक ऐसा numerical जिसके अंदर हम बात करते हैं इसे आप लोगे concept काफियत तक clear हो जाएंगे राइट कोशन कह रहा है calculate molarity molality और अबता mole fraction of urea solution ये काम परता है क्यालिजे 20% urea solution having density having density 1.25 gram पर अबर जी इतना दे रखा है चाहे वीडियो को प्राइ कर सकता है इस बार question के जो language है बहुत चैलेंजिए है समझे नहीं आ रहा हो देखकर के किसार ऐसा करना कैसे है तो सुटेंट्स ये question दिया ही इसलिए किया है ताकि आपको समझ आ सके कि ऐसे question क्या से handle करना है सुटेंट्स तो ध्यान सुनेगा इस बार students question में अच्छा एक चीज़ और करेक्ट करते थे आपके हमेशा ये तीन स्टेप्स आपके हमेशा ये तीन स्टेप्स कॉमन रहेंगे पहला स्टेप्स लेट टोटल मास ऑफ solution क्या करेंगे अपसे लोग स्टेप्स हमेशा लेट करेंगे किसको टोटल मास ऑफ solution को that is out to be 100 ग्राम्स क्या आधना प्रसंटेज में जब भी हम करते हैं तो टोटल कितना लेटा है 100 लेटा है तो आप अपर हम वीट भी कितना लेंगे 100 ग्राम्स वाइट अगर सुडेंट टोटल सॉलिशन है तो प्रस्टन बोल रहा है कि उस तॉलिशन में यूरिया जो है वह कितना परसंट प्रसंट है 20 तो सुडेंट जहां पर से गांडरा थेट तो इस वेट को लेका तो यहां पर सुर्ण बाएट का यही मतलब हुआ कि तो अगर सौ था तो सौ में से 20 ग्राम्स क्या है यूरिया और remaining क्या होगा students water remaining क्या होगा water क्योंकि यहाँ पर 20% urea urea का formula में आपको होता है तो students यह इसका formula होता है urea का formula है यह ठीक है तो यह आपको पता हो रहा शीव ऐसे तो यह तो formula दे रखा होगा यह इसका more more generally दे रखा होता है जो कि 60 होता है right जी अब इसके basis पर student जहां से हमारे पास weight of यह mass of water आ सकता है कैसे total solution में से अगर user minus करते तो water का weight आजाएगा 80 grams क्या जाएगा 80 grams का weight आजए तो चलिए अब बात करते हैं आगे की ठीक है तो students पहली बात पूछी गई है molarity अब अब अगर आपको students में molarity का formula बताऊं मुलारिटी जो कि मैंने पढ़ा आता capital M होता है तो क्या है यह मुलारिटी का मतलब है students weight of solute multiply by 1000 upon molar mass of solute multiply by volume of solution यह होता है पुरूर्ण अमेरिकल में आप देख सकते students volume कहीं नहीं है यह तो हमको नहीं रखिए इस बाल formula को लिखो फिर समझो कि यह calculate करें के लिए यह चाहिए यह चाहिए यह चाहिए यह चाहिए यह तो already आ चुका है rate of curia इससे आप लोगों मोल्र मास निकाल लोगे यह नहीं जीवन पुरे question नहीं instead of volume students क्या दे रखा इस बार density क्या दीविए density तो student हिहाँ पर density को यूज कर सकते हैं और यहाद रखेगा students अगर आप language को पढ़े तो having density solution की density है तो यहादक ना density का students जो formula होता है ना वो होता है mass by volume इस formula को यूज करते हैं कभी भी गलती मत करना जो कि जाहतर students कर देते हैं और गलती क्या होती है कि student density solution की है तो इस formula में यादखना जो mass होगा वो भी किसका होगा solution का और जो volume रखेंगे वो भी किसका होगा solution का यहाँ पर student क्या करते हैं वो mass किसका रख देते हैं water का किसका रख देते वाटर का जो की गलत है भई अगर density water की नहीं है तो वर्टर का हम ना बात करके वह अपको solution को बेट लीना है कितना 100 कितना लटर करके चल रहे हम लों 100 यह तीन स्टेप याद रखेगा वही यह तीन स्टेप आपके हमेशा फिक्स रहेंगे कब जब परसंटेज दे रखे होगी कि मास कितना है मास है मारे पास 100 ग्राम वाली मॉफ सॉलूशन में को निकालना है यह दैन्सिटी की वने में कितनी 1.25 इकोल 2 थाऊंडर अपान में वाली मॉफ सॉलूशन कितना आएगा इसको यहाँ ले जाओ इसको यहाँ लियाओ students that is 100 upon me 1.25 that is out to be how much solve करेंगे अगर आप लोग तो इस students 80 आजाएगा 80 ml किस में आएगा students 80 ml अच्छा याद रखेगा ml's q ml's q students क्योंकि देखिए unit as I told you chemistry में unit बहुत component role play करते है तो याद रखेगा unit है gram पर ml ग्राम पर ml क्या हुआ कि ग्राम वेड ग्राम में में आएगा ml में इसलिए आप देशने तो मैंने वेड ग्राम में पुट किया है 100 ग्राम ता 100 ही पुट पर है और आपका वॉल्म कितना आ रहा है यहाँ पर 80 ml's में रहे कितने मेरे students 80 ml's राइट तो वॉल्म आचो को है हमारे पास जोंको चेहिए तो देखिए के लिए बिल्कुल तो पुट करते हैं वेट और सॉल्यूट युडए का वेट 20 अपॉन मोलर मास युडए का 60 आएगा अपने आप पूरता चलेगा 60 आएगा ठीक है याइड बाइट इसको अगर आप सॉल्व करते हैं स्टुदेंट्स तो बाइट 24 बाइट 100 अपॉन में 24 जी किता आएगा ये आपको स्टुद्स आएगा कुछ अप्रोक्सिमेटली 4.066 4.667 4.66 7 4.667 क्या याद रखेगा यूनित मॉल्स पर लीटर याद रखेगा क्या उनित पर लिटर मोल्स पर लिटर मॉल्स पर लिटर मॉल्स पर लिटर आपको वह स्कोड़ी आगई सेंवे सून मुलालिटी निकाल लेते हैं सेकंड पार्ट में मुलालिटी स्मॉल है फॉम्ला पता ही होगा आपको वेट आफ सॉल्यूट मुल्टिप्लाइब थाउजन अपान अपान में यहां पर बस वॉल्म की जगा क्या जाएगा वेट सॉल्मंट, सॉल्म वॉल्म की जगा सिरफ क्या जाएगा वेट आप करते हैं विट करते हैं थे स्मॉज में आएगा की अगीन और समय और स्मय आएगा केज यादखने आपट इसकी प्रपर इसकी प्रप्र मॉल्स प्रप्र अगए इसके बार में आधे छुडीक दो पाट आगे थर्ड पार देखते चलिए यह तादू इसकंदा सक्षन कोपी कर लिया होगा अप्लोगों बॉल फ्रेक्शन के लिए कर देंगे फिसलिए नमबर आफ मोल्स ऑफ यूरिया फॉर्मुला पता ही आपको स्टूरेंट्स क्या फॉर्मुला होता है गिवन मास्क्राइब मोलर मास यूरिया का वेटमाय पास कितना इस ताइम 20 मोलर मास काएगा 60 या जाएगा 1 by 3 यह आपको पी 0.33 से में स्टूरेंगे नमबर आफ मोल्स ऑफ वाटर अच्छा इसको हम लोग एद यू से रिप्रिजन कर देंगे और यहापर वाटर के मोल्स को न एच्टू से रिप्रिजन करेंगे एगा है formula अगेंस इंगेवान भामॉट मोलर मास वह विट्कितना मार पासा इती अपन पर मोलर मास सूंट किता व अलीज है Holder is 2, Oxygen 16 तो 2 प्लस 16 that is 18 इसको सॉल करेंगे आप लोग स्टुटेंट्स तो 4.44 का प्रॉक्स आजाएगा यह चेक कर लिजिए आप लोग जो जो तो इसका बीजिए तो नमटर मोल्स में जो नमटर मोल्स हैंगे वह वह भी किसके यूरिया प्लस वॉटर क्या बनाया गया रहे। 0.33 upon 0.33 plus plus 4.44 यह आपका students भन जाएगा चेक कर दिजेगा आपका जाएगा जाएगा यूरिय का मोल फ्रैक्शन और मैं छोटा सा होमग दे देता हूँ अभी बदाया था मैंने आपको की इस तरीके से स्टुडेंट्स आपके नुमेरिकल आते हैं किस टॉपिक के ओपर मुलारिटी मुलाल यची और आपके मोल फ्रैक्शन के उपर और भी अललो वराइटी के नुमेरिकल आते हैं अच्छे लेवल के कोश्चन आते हैं मुलारिटी को भी और एक्स्टेंट में पढ़ना होता है वह फुर्दर डिसकस करेगे आगे लेक्शर के लेकिन लेकिन फि आपके पास फिर से लेकर क्या होंगा इस चाप्टर के एक और इंटरस्टिंग ट्रॉपिक को तब तो के लिए स्टुडेंट्स गुद्बाई